माँ की कोख से बाहर आते ही जैसे ही नवजात बच्चे के रोने की आवाज़ आई, सास ने दाई का मुंह देखा और एक ओर को सिर हिलाया, जैसे पूछती हो, क्या हुआ, खबर अच्छी या बुरी? दाई ने सिर झुका लिया, छोरी। अब दाई ने सिर को हल्का सा झटका दे आंख के इशारे से पूछा, क्या करूं? सास ने चिलम सरकाई और बंधी मुट्ठी के अंगूठे को नीचे झटके से फेंक कर मुट्ठी खोलकर हथेली से बुहारने का इशारा कर दिया, दाब दे। दाई फिर भी खड़ी रही, हिली नहीं। सास ने दबी लेकिन तीखी आवाज में कहा, सुनियो कोनी? दाई ने मायूसी दिखाई। भोर से दो को साफ कर आई, ये तिज्जी है, पाप लाग सी। सास की आंख में अंगारे कौंधे। जैसा बोला कर, बीस बरस पाल पोस के आधा घर बांध के देवेंगे, फिर भी सासरे दान दहेज में सौ नुक्स निकालेंगे और आधा टीन मिट्टी का तेल डाल के फूक आएंगे। उस मोटे जंजाल से यो छोटो गुना भलो। दाई बेमन से भीतर चल दी। कुछ पलों बाद बच्चे के रोने का स्वर बंद हो गया। बाहर निकलकर दाई जाते जाते बोली, बीननी ने बोल आई, मरी छोरी जन्मी। बीननी ने सुनो तो गहरी मोटी थकी सांस लेके चद्दर तान ली। सास के हाथ से दाई ने नोट लेकर मुट्ठी में दाबे और टेंट में खोसते नोटों का हल्का वजन मापते बोली, बस। सास ने माथे की त्योरियां सीधी कर कहा, तेरे भाग में आधे दिन में तीन छोरियों को उतारने का जोग लिखो थो, इसमें मेरा क्या दोष? सास ने उंगली आसमान की ओर उठाकर कहा, सिरजनहार ने पूछ, छोरे घड़ाई का सांचा कहीं रख के भूल गया के? और पानदान खोलकर मुंह में पान की गिलोरी गाल के कोने में दबा ली।